Welcome back friends to my YouTube channel the Himalayan Guru. HyperChain X, जी हाँ दोस्तों, इस क्रिप्टो के बारे में आज चर्चा करेंगे, जानेंगे पूरा क्रिप्टो प्रोजेक्ट क्या है और इस पूरी ऑफिशियल वेबसाइट जो कि HyperChainX डॉट कॉम है, इससे हम इस पूरे क्रिप्टो प्रोजेक्ट को रेफर करेंगे। दोस्तों यहाँ पर इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में बहुत सारी चीज़ों को बताया गया है, प्रोजेक्ट को बहुत लंबे तरीके से एक्सपांड करने की कोशिश की गई है, यहाँ पर इसके यूज़ केस को इस्टेब्लिश करने की कोशिश की गई है और बताया है कि कैसे आपके लिए कितना ये फायदेमंद हो सकता है। तो जानते हैं इसको इसी के ऑफिशियल वेबसाइट और यहाँ पर दिए गए इसके डॉक्यूमेंट्स के नज़रिए से कि कैसे ये पूरा क्रिप्टो प्रोजेक्ट काम करता है। सो द ऑफिशियल वेबसाइट को देखेंगे तो वेबसाइट काफ़ी ईजी, सिंपल और काफ़ी अट्रैक्टिव बनाई गई है, जहां पर इसको बहुत सारी चीज़ें इसमें डालने की कोशिश की गई है और इसमें क्रिप्टो के साथ कैसे आप यहां पर फ़ायदा ले सकते हैं उसके बारे में बताया गया है। तो एक नया कंसेप्ट यहाँ पर लाया गया है जहाँ पर एज अ होल अगर बात की जाए तो पूरी gaming के साथ साथ इस पूरे क्रिप्टो को चलाए जाने की बात कर रहे हैं, क्योंकि करंट सिनेरियोज में ऐसा होता है कि हमारे जो यंगस्टर्स हैं वो आजकल की जो रियल लाइफ है उससे हट के gaming लाइफ की तरफ ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। और एक gaming की तरफ जाने का मतलब है कि वहाँ पर आपका मोबाइल, कंप्यूटर, डेस्कटॉप और आपके दूसरे डिवाइसेस यूज़ होंगे। अब सीधी सी बात है, हर एक के हाथ में मोबाइल है तो गेम एक्सेस करना या गेम खेलना बहुत सिंपल हो गया है। यहाँ पर gaming की पॉपुलैरिटी भी इसी वजह से बन जाती है क्योंकि आज का जो युवा है वो गेम खेलना पसंद करता है। हालात और समय जो भी हो वो गेम खेलने से पीछे नहीं हटता है, इस चीज़ से इनकार नहीं किया जा सकता है। और यही चीज़ है जहाँ पर हमारा जो जेन जी जिसे कहा जाता है, जो आजकल की नई जनरेशन है, वो गेम के प्रति काफ़ी आकर्षित है और इसीलिए जो डेवलपर्स हैं, फाउंडर्स हैं, वो गेम को लेके ऐसे बहुत सारे क्रिप्टो प्रोजेक्ट बना रहे हैं जहां पर उनमें नया अट्रैक्शन क्रिएट करके अपने यंगस्टर्स को अपनी ओर खींचा जा रहा है। यानी कि एक यूथ को, एक उस यंगस्टर्स को, और चाहे दूसरी एज की भी बात करो जिसमें बच्चे भी हैं, जिसमें बड़े भी हैं, बूढ़े भी हैं, तो ये कहीं ना कहीं एक मिश्रण है जहां पर लोग गेम को ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं, उनको खेलना पसंद कर रहे हैं। हालांकि रियल लाइफ से चीज़ें काफ़ी अलग हैं, लेकिन वो उनके अपने जो एक टाइम पास की हम बात कर लें या उनका एक शौक कह लें या उनका इंटरेस्ट कह लें या उनकी जो एक नीश है उसके हिसाब से चीज़ों को देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, उस हिसाब से वो अपना समय वहाँ व्यतीत कर रहे हैं। तो यहाँ पर HyperChain X भी इसी प्रकार से एक नया क्रिप्टो प्रोजेक्ट है जहाँ पर gaming को तवज्जो दी गई, जहाँ पर gaming के बारे में ज़्यादा बात की गई और इसी हिसाब से यहाँ पर चीज़ों को लाने की कोशिश भी की गई है। So this is the official documents as shown as white paper, और यहाँ पर बताया गया है कि what is HyperChain X. So HyperChain X is the next gen gaming platform and we provide our user with new opportunities by connecting two major industries.
पहला द gaming और दूसरा Cryptocurrency industries, यानी कि दो industries की बात होती है जहां पर next-gen gaming platform को बनाया गया है। अब यहां पर ये कहते हैं the gaming and cryptocurrency industries are two individual multi-billion dollar platform and HyperChain X is infusing them together to create an extraordinary and unique experience for its user. जैसा कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले कहा कि एक ऐसा इकोसिस्टम क्रिएट कर दिया गया है जहां पर बच्चे से लेके बूढ़ा वो अपने मोबाइल पे, डिवाइसेस पे, कंप्यूटर्स पे, लैपटॉप पे गेम्स खेलना पसंद करता है। और यहाँ पर इसी तर्ज पे कहा जाए तो ये एक बिलियन डॉलर प्लेटफॉर्म बन चुका है यहाँ पे, जिसे gaming का नाम दिया गया है। So we are all in one crypto gaming platform that consists of an NFT marketplace, launchpad that is tailored for the gaming industries, and a gaming platform with products such as one versus one high stake battles, buy in tournaments, live streams, league creations, option for e-storm teams and a crypto mobiles games library. तो यहाँ पर इंट्रोडक्शन में साफ हो जाता है कि कैसे gaming और Cryptocurrencies को जोड़ के यहाँ पर इस पूरे क्रिप्टो प्रोजेक्ट में gaming को लाकर आपके सामने कुछ नया बताने की कोशिश की जा रही है। विजन की बात की जाए तो ये कहते हैं कि यहाँ पर HyperChain X believes in innovations within the gaming industries as its future is fusing with the technology behind crypto. तो ये भी कहते हैं कि the new hype in gaming and where game developers can launch their products, we at HyperChain X are fulfilling this dream. तो यहाँ पर एक नया gaming environment create करना, यहाँ पर डेवलपर्स को नई एप्लीकेशन बनाने पर जोर देना, उत्साहित करना, प्रेरणा देना और उसके साथ साथ यहाँ पर उस HyperChain X द्वारा इन चीज़ों को पूरा करने का जो इनका ड्रीम है उसे ये बात करते हैं। अब ये कहते हैं कि हम ही क्यों, सो ये कहते हैं कि हमारा प्लेटफॉर्म जो है it is all in one crypto and gaming solution that bring both worlds together, from game developers that can launch their NFT collections on our launchpad to gamers that can earn crypto while gaming and more. So all of the most popular games and blockchain will be compatible on the HyperChain X platform. So there is no need to go anywhere else. यानी कि जो भी कुछ होगा इसी प्लेटफॉर्म पे होगा, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये भी लिखते हैं the mobile application gives user the ability to easily manage their assets and other gaming related content. तो यानी कि Cryptocurrency के हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पर अपनी चीज़ों को डेवलप करने की बात कर रहे हैं, जिसमें NFT marketplace, NFT launch pad है, gaming platform है, उसके साथ हाइपरट्रॉन्स NFTs हैं और जूगी टेंडन NFTs को लाया गया है। तो यहाँ पर इन्होंने इस पूरे सिस्टम्स में एक एफिलिएट प्रोग्राम को भी ऐड किया है। Why invest? What makes it interesting to invest and hold hyper tokens? यानी कि आप यहाँ पे निवेश क्यों करेंगे, क्यों आप यहाँ पे आएंगे और क्यों आप यहाँ पर HYPER TOKENS को होल्ड करेंगे, तो उसके पीछे रीजन क्या दे रहे हैं। With every transaction 0.1% is for our burn from the total supply, the token price and market cap use case is in value. अब यहाँ पर इसके मार्केट कैप और यूज केस की जो इंक्रीज करने की बात करते हैं उसकी वैल्यू में, उसका मतलब है कि इसे एक डिफ्लेशनरी एस्पेक्ट दिया गया है इसके HYPER TOKEN को। जहां पर भी डिफ्लेशनरी एस्पेक्ट दिया जाता है वहां पर किसी भी ट्रांजैक्शंस में बर्निंग होने के बाद उस टोटल सप्लाई से उन टोकन्स को निकालने के बाद उसके प्राइस में इजाफा होता है और सप्लाई में कमी आती है। तो डिमांड और सप्लाई का एक रूल वहां पे एप्लीकेबल हो जाता है। इसके साथ ये कहते हैं कि बायबैक्स भी होंगे, क्योंकि जो भी यहां पर ये सप्लाई देखी जाएगी उसमें कहीं ना कहीं बायबैक्स करके इस पूरे क्रिप्टो प्रोजेक्ट के जो टोकन का प्राइस है उसको इजाफा दिया जाएगा, उसको बढ़ाया जाएगा। और ये कहते हैं this will help the growth of the coin in the long term and ensure that our token remains at competitive rate compare to other coins on the market. इसके साथ तीसरा आता है स्टेकिंग HYPER TOKEN. तो यहां पर ये स्टेकिंग की बात कर रहे हैं कि आपको यहां पर अपने जो HYPER TOKENS हैं उनको अगर आप स्टेक करेंगे तो आपको यहाँ पे हाइपर NFTs भी मिल जाएंगी। These hyper NFTs can then be stake to earn more hyper tokens. तो एक बार आपने स्टेकिंग किया, फिर आपने अर्निंग की, दोबारा आपने स्टेकिंग की, दोबारा आपने अर्निंग की, तो ये साइकिल चलता रहेगा। इसके साथ स्टेकिंग हाइपर NFT जो कि सेम तरीके से काम करेंगी। यील्ड फार्मिंग की बात करते हैं, जो भी अगेन यहाँ पे एक तरीके से स्टेक करने के आपको HYPER TOKENS मिलेंगे। हाइपर NFT ट्रेडिंग की जाएगी मार्केट प्लेस के हिसाब से। NFT marketplace की जो फीस रहेगी वो कहते हैं zero to five percent of the market place fees goes directly to buybacks and liquidity. तो इस हिसाब से यहाँ पे लिक्विडिटी को बढ़ाया जाएगा, टोकन होल्डर्स को यहाँ पे सपोर्ट किया जाएगा, उनको यहाँ पे कहीं ना कहीं अट्रैक्शन दिया जा रहा है, इंटरेस्ट उनका बनाया जा रहा है। लॉन्च पैड फीस की बात करते हैं, which is saying zero to five percent of the launch pad fees will go directly back into the project in the form of buyback and liquidity acquisition. Like the market place, it increase the strength of the hyper token. Affiliate programs क्या है? एफिलिएट प्रोग्राम का दोस्तों मतलब ये होता है कि आप यहाँ पे कहीं ना कहीं किसी को जोड़ते हैं और उस एफिलिएट प्रोग्राम में आपको एक बहुत बड़ा एक्सपोजर मिलता है और उसके साथ आपके जो एक्सटर्नल मार्केटर्स होते हैं वो भी इनको यूज कर सकते हैं। यानी कि आप यहाँ पे अपनी NFT सेल्स को बढ़ाते हैं लॉन्च पैड पे लाके और वहां पे एफिलिएट प्रोग्राम को लाके आप अपने प्रोजेक्ट को और आगे ले जाने की बात करते हैं। तो लॉटरी करेंसी की भी बात करते हैं जो आने वाले समय में आपको देखने को मिलेगा। ऐसे ही NFT marketplace करेंसी है। gaming platform करेंसी की बात करते हैं। gaming platform करेंसी क्योंकि gaming बेस्ड क्रिप्टो प्रोजेक्ट है तो our gaming platform would make use of the hyper tokens in a different ways. सबसे पहले one versus one high stake battles होंगी, यानी कि जैसे आप कोई भी कंप्यूटर में गेम खेलते हैं, मोबाइल में गेम खेलते हैं, तो आपका एक प्रतिद्वंदी होता है एक से एक, तो आपस में दोनों आप गेम्स खेलते हैं, जो जीता है वहां पर उस बैटल्स को हाई स्टेक बैटल के तौर पर देखा जा सकता है। बाय इन टूर्नामेंट्स, जो भी आप टूर्नामेंट खेल रहे हैं उसके अंदर आप कुछ ना कुछ चीजें वहां पे बाय कर सकते हैं, यानी कि ऑनलाइन आप वहां शॉपिंग भी कर रहे हैं उस टूर्नामेंट्स की, चाहे वो टी शर्ट्स होगी, हुडीज होगी, या शूज हो गए, ट्राउजर्स कुछ भी हो गए, तो वो आप वहां पे बाय कर सकते हैं। गेम स्टोर क्रेडिट्स की बात करते हैं, premium membership, live stream donations है, मेंबर गिफ्ट्स और लॉटरी यहाँ पे देखा जाएगा। तो ये जो सारी लिस्ट है ये आने वाले समय में आपको और भी बढ़ती नजर आएगी। ऐसे ही प्रोजेक्ट की यूटिलिटी की अगर बात की जाए तो यहाँ पर कहते हैं कि इनकी खुद का एक मार्केटिंग सिस्टम्स है, इसके साथ इनका खुद यहाँ पे NFT लॉन्च पैड रहेगा, NFT marketplace, NFTs with utility की बात करते हैं, हाइपर लॉटरी है, gaming platform है। तो इस तरीके से यूज केस को एक्सपांड करने की ये बात कर रहे हैं। की जाए टोकनॉमिक्स की, जो बहुत ही बेहद इंपॉर्टेंट हिस्सा है इस पूरे क्रिप्टो प्रोजेक्ट का, यहाँ पे कहते हैं कि project name is hyper chain, blockchain BSC यानी कि Binance स्मार्ट चेन को लिया गया है, टिकर हाइपर है। टोटल सप्लाई यहाँ पे वन बिलियन है, जहाँ पे डेसिमल सेवन रखे गए हैं। दोस्तों हमेशा याद रखिएगा, जब आपकी सप्लाई बहुत ज्यादा होती है तब आप उम्मीद ना रखें कि इसका प्राइस बहुत ऊपर जाएगा। जाता है ऐसा मैं नहीं समझता हूं, क्योंकि यूज केस अच्छा हो तो कहीं ना कहीं प्राइस में इंपैक्ट पड़ता है। लेकिन आपके पास जब सप्लाई बिलियंस ट्रिलियंस में हो, उसको अगर आप ठीक से मैनेज नहीं कर पाते हो तो कहीं ना कहीं आप लंबी रेस का घोड़ा नहीं बन पाते हो। इस चीज को हमेशा याद रखिएगा। तो यहाँ पर इनकी सप्लाई बहुत ज्यादा है, एक डिसएडवांटेज यहाँ पे इनको हो सकता है अगर ये प्रॉपरली मैनेज नहीं की जाती है तो। दोस्तों अगर इनकी टोकनॉमिक्स की बात की जाए तो यहाँ पे इन्होंने टोकन मैट्रिक्स बनाए गए, जहाँ पे कहते हैं कि हमारी लिक्विडिटी पांच साल के लिए लॉक है, जो कि अच्छा इंडिकेशन है। अच्छा, लिक्विडिटी की बात रही तो मैं आपको बताऊंगा पुकॉइन पे इसकी क्या स्टेटस है, वो मैं आपको समझा दूंगा थोड़ी देर में। तो लिक्विडिटी पांच साल के लिए लॉक है, जिसमें से अगर टोटल सप्लाई वन बिलियन की है तो वहां पे ten percent pre sale, six percent liquidity है, थर्टी परसेंट सेंट्रल एक्सचेंज लिस्टिंग है, एटीन परसेंट gaming ecosystem है, eight percent marketing, five percent equity token, five percent lottery rewards है, फोर परसेंट यहाँ पे treasury, four percent staking, four percent yield farming, four percent team advisory, one percent founder, one percent burn रखा गया है। तो यहाँ पर जो ये लिक्विडिटी लॉक ऑफ फाइव ईयर्स की बात करते हैं तो वो पूरी सप्लाई का जस्ट सिक्स परसेंट ही लिक्विडिटी लॉक है, इस चीज को हमेशा याद रखिएगा। अब यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से यहाँ पे उन्होंने डिवीजन भी किया है अपनी पूरी टोकनॉमिक्स को लेके। यहाँ पर जो इनका ऑडिट था वो हाइपर चेन टोकन का कॉन्ट्रैक्ट चेकर की ओर से कंप्लीट हो गया है। अठारह सितंबर दो हज़ार बाईस को उन्होंने अपने यहाँ पे टोकन जो था वो टोकनाइज हाइपर चेन के जो सिक्योरिटी ऑडिट था वहां पे कर लिया गया है। ऐसे ही साफू की ओर से भी इनको यहाँ पे सर्टिफिकेशन मिल गया कि इनका जो ऑडिट है वो कंप्लीट है और उसकी यहाँ पे और उसकी डिटेल रिपोर्ट आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे KYC and SAFU by contract checker किया हुआ, जिसमें उनके सिग्नेचर उसके साथ डिटेल्स शेयर की गई हैं। रोड मैप की बात की जाए तो यहाँ पर इन्होंने अपने इस पूरे क्रिप्टो प्रोजेक्ट के रोड मैप को डिफरेंट फेजेस में डिवाइड किया है, जहां पर तीन फेज बेसिकली देखे जा सकते हैं, जिसमें फेज वन और फेज टू लगभग इनका कंप्लीट होता नजर आता है। फेज थ्री में भी काफी सारी चीजें हो गई हैं, जहां पर सीएमसी और कॉइन गेको पे लिस्टिंग हो चुकी है, NFT marketplace launch pad launch होगा, हाइपर ट्रन कलेक्शन प्रीसेल रहेगा, सेंट्रल एक्सचेंज लिस्टिंग्स में टायर टू और टायर वन भी आएंगे, वो भी आने वाले समय में होगा। ऐसे gaming पार्टनरशिप्स और एनवाईसी टाइम स्क्वायर बिलबोर्ड जो कि इस हिसाब से यहाँ पे इन्होंने बताई हैं और एज पर द डॉक्यूमेंट्स काफी सारी चीजें यहाँ पे कंप्लीट भी हो चुकी हैं। मेन वेबसाइट को देखा जाए तो यहाँ पर जो चीजें मैंने आपको बताई हैं वही चीजें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी, जहां पर इन्होंने पूरे HyperChain X में अपनी पूरे यूज केस को एस्टेब्लिश करने की बात की, NFT marketplace की बात करते हैं, उसके साथ साथ play to earn, game store, live streams, इसके साथ साथ यहाँ पर first all in one gaming platform जो कि आप मल्टीपल प्लेटफॉर्म पे डिवाइसेस पे इजीली खेल सकते हैं, यहाँ पर आप चीज़ों को यूज कर सकते हैं। डिजिटल आर्ट म्यूजियम की बात करते हैं, जहां पर Blockchain का यूज करते हुए इन्होंने मल्टीपल NFT marketplace को क्रिएट करके एक डिजिटल आर्ट म्यूजियम और ऑक्शन हाउस की बात कर रहे हैं। तो इस हिसाब से यहाँ पे चीज़ों को कुछ नयापन देने की ये बात करते हैं। ऐसे ही ये बताते हैं कि जैसे मैंने आपको कहा कि इनके ऑडिट हो चुके हैं, so hundred percent audited, KYC and Skynet certified by CertiK की ओर से भी ये क्लैरिफिकेशन यहाँ पे आ चुका है। उसकी रिपोर्ट्स आप चाहें तो इनके ही ऑफिशियल लिंक पे अवेलेबल आप चेक कर सकते हैं। टोकनॉमिक्स में अगर देखा जाए तो ट्रांजैक्शन फीस को टेन परसेंट बाय और सेल।
जब भी आप ट्रांजेक्शन करने जाएंगे आपको 10% बाय और 10% सेल लगना ही लगना है। इस 10% का जो डिवीजन है वो कुछ इस तरीके से किया गया है कि जो भी 10% बाय और सेल होगा उसमें 5% मार्केटिंग फीस चली जाएगी, 4.9% बाय बैक फी होगा और 0.1% बर्न फी रहेगी। तो इस हिसाब से 10% को यहाँ पे पूरा कर लिया गया है। तो ये कहते हैं कि we are focused on growth, our transaction fees are design to sustain the project, to incentivize our long term holders to hold Hyper the following fees, जैसा कि मैंने आपको बताया 5% मार्केटिंग, 4.9 बाय बैक और 0.1 बर्न फीस रखेगी। तो ये 10% की फीस काफी ज्यादा है, लेकिन ये कहते हैं कि हमने अपने होल्डर्स को भी प्रॉफिट देना है, लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट को चलाना है, इसलिए इस तरीके से यहाँ पे 10% की जो बाय सेल फीस रखी गई है। तो फाउंडर मीडिया एंटरटेनमेंट में निंजा क्रिप्टो के नाम से आप देखेंगे तो यहाँ पर उन्होंने बताया हुआ है। और HyperChain X को 2021 सेकेंड अप्रैल को इन्होंने स्टार्ट किया था, तब से देखिए अभी तक इसमें लगातार काम हो रहा है, काफी सारी चीजें, काफी सारे इंप्रूवमेंट, इनोवेशंस, कोलैबोरेशंस यहाँ देखने को मिलते हैं। और इसी हिसाब से अगर बात की जाए तो यहाँ पर इसका जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल वो है at the rate HyperChain X, the first dedicated gaming NFT marketplace launching in soon, यानी कि आने वाले समय में बहुत सारी इसमें भी चीजें होने वाली हैं। दोस्तों यहाँ पर इन्होंने मल्टीपल ट्वीट्स किए हुए हैं, चीजों के बारे में बताया हुआ है, अपने कुछ स्क्रीनशॉट प्राइस को लेकर बात की है, उसके साथ साथ यहाँ पे कुछ अपडेट्स जिनके बारे में यहाँ पे इन्होंने कुछ वीडियोस भी शेयर किए गए हैं और यहाँ पे बताया कि कैसे आने वाले समय में यहाँ पर इस पूरे क्रिप्टो प्रोजेक्ट में और भी चीजों को जोड़ा जाएगा, मल्टीपल यहाँ पर लिस्टिंग की जाएगी। ऐसे कुछ और चीजें जहां पे इन्होंने बताया कि कैसे इस पूरे क्रिप्टो प्रोजेक्ट में इन्होंने इसे एक नया रूप, नया एटीएच भी यहाँ पे क्रिएट हुआ था जिसके बारे में बताया गया। आप चाहें तो इस पूरे क्रिप्टो प्रोजेक्ट को ट्विटर पे फॉलो करके भी आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। अगर दोस्तों बात की जाए जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है वो है इसकी लिक्विडिटी। तो यहां पर हम इसे रेफर करते हैं पुकोइन एप्लीकेशन यानी कि पुकोइन की ऑफिशियल वेबसाइट पे, और यहां पे पुकोइन चार्ट में हम देखते हैं हाइपर चेन के बारे में बताया गया है। करंट अगर इसकी सिनेरियोज की बात की जाए तो अभी ये अपने उस गिरते हुए जोन में नजर आ रहा है जिसे हम रेड जोन कहते हैं, और यहाँ रेड जोन पे आके ये अटका पड़ा है। यहाँ पर अगर दोस्तों लिक्विडिटी एलपी होल्डिंग्स की बात की जाए तो इनके पास एज ऑफ नाउ 226.22 बीएनबी की एलपी है, लिक्विडिटी इनके पास पड़ी है, जो कि करीब करीब 73,146 यूएस डॉलर के करीब करीब बनती है। तो इसी हिसाब से क्योंकि लिक्विड इनके पास है लेकिन उतनी ज्यादा नहीं जितना मुझे लग रहा था, तो लिक्विडिटी जो है करीब करीब 226 बीएनबी की यहाँ अवेलेबल है। As per current live status में बात की जाए एलपी होल्डिंग्स की, वो तो 226 बीएनबी करीब करीब हमें यहाँ देखने को मिल जाती है, जो कि अच्छी है लेकिन उतनी ज्यादा भी नहीं है। हाँ, आप यहाँ पे ट्रेडिंग कर पाएंगे, लेकिन मे बी कुछ क्रिप्टो एक्सचेंजेस पे शायद इसके रिजर्व्स के इशू होंगे, वो मैं कॉइन मार्केट कैप पे देखको आपको बता दूंगा। तो बात की जाए कॉइन मार्केट कैप की, HyperChain X is the project name, Hyper is the token name, current price Indian rupees में 0.06163 गया था, जो कि अभी 71.52% के हिसाब से राइज पर है। एक बेहतर उछाल यहाँ पे हमें दिखता नजर आता है। लाइव चार्ट के हिसाब से अपने रेड जोन पे अभी अटका पड़ा है। यहाँ पर मार्केट कैप और वॉल्यूम में थोड़ा डिप हुआ है, लेकिन टोटल सप्लाई, मैक्स सप्लाई जो है यहाँ पे अगर देखेंगे तो 999 मिलियन HYPER TOKEN देखने को मिल जाएंगे, जो कि करीब करीब अगर देखेंगे तो यहाँ पर इन्होंने अपनी सप्लाई को 1 बिलियन से थोड़ा सा नीचे लेकर आए हैं। सर्कुलेशन में बात की जाए तो 577 मिलियन HYPER TOKEN देखने को मिल जाएंगे, जिसकी टोटल सप्लाई का 57.73% रह जाता है। तो यहां पर इन्होंने अपनी टोकनॉमिक्स को कुछ अच्छे तरीके से मैनेज करने की कोशिश की है। सर्कुलेशंस में जस्ट 577 मिलियन HYPER TOKEN का होना एक अच्छा अंदेशा है और यहां पर अगर इन्होंने आने वाले समय में कहीं अच्छी लिस्टिंग कर दी तो इसके प्राइस में बहुत बड़ा इजाफा हो सकता है, उसमें उछाल देखा जा सकता है। एज ऑफ नाउ सिर्फ पैनकेक स्वैप वर्जन 2 बीएससी में अवेलेबल है। एक्स टी डॉट कॉम पे भी आप बाय कर सकते हैं, लेकिन बिटमार्ट से बाय ना करें, वहां रिजर्व्स के इशू चल रहे हैं, वहां लिक्विडिटी का इशू है, इस चीज को याद रखिएगा। अगर प्राइस परफॉर्मेंस की बात की जाए तो यहां पर ऑल टाइम हाई पिछले साल 30 जनवरी 2023 को 0.6024 गया था। ऑल टाइम लो 5 जनवरी 2023 को भी पिछले साल गया था, लेकिन उसका डाटा यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। लेकिन इस लाइव चार्ट के तरीके से हम समझ सकते हैं कि इसका जो यहाँ पर ऑल टाइम लो हम देख पा रहे हैं वो करीब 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 0.024 रह जाता है, जो कि अगेन पिछले साल का ही यहाँ पे डेट शो हो रहा है। तो एक हिसाब से देखा जाए तो आज अपने उस ऑल टाइम लो के आसपास हमें ये नजर आता है। एज सच एक बायबल पोजीशन इसे कह सकते हैं, लेकिन बाय करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइसर सलाह लेके इसमें निवेश करें। वीकली चार्ट में भी ऐसा कोई बड़ा चेंज है नहीं, अपने रेड जोन पे हमें अटका नजर आ जाता है। तो एक ऐसा नया क्रिप्टो प्रोजेक्ट जहां पे gaming को तवज्जो दी गई है, जहां जिसमें यंगस्टर्स के इंटरेस्ट की बात देखी गई है, gaming की बात देखी गई है, NFTs को लाने की बात करते हैं, यहाँ उससे यूज केस जनरेट करने की बात करते हैं, ऑनलाइन gaming में आप कैसे लोगों को चीज़ें दे सकते हैं, बेच सकते हैं, उसके बारे में बताया गया है, और कैसे यहाँ पर आप इस पूरे क्रिप्टो प्रोजेक्ट से जुड़ के gaming का आनंद लेके उसके साथ साथ क्रिप्टो Blockchain में रह के आप ट्रेडिंग करके भी इससे फायदा ले सकते हैं। तो कुछ हिसाब से यहाँ पे HyperChain X को एक बड़ा रूप देने की कोशिश की गई है। हालांकि ये वक्त ही बताएगा कि आने वाले समय में और आने वाले BULL RUN में कितना कमाल कर सकता है। सप्लाई को मैनेज इन्होंने कर लिया है, तो कहीं ना कहीं अगर लिक्विडिटी इनकी राइज होती है, वहां पे बढ़ोतरी होती है, तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट भी देखने को मिलेगा। वो तभी होगी जब इसमें लोग निवेश करेंगे, और निवेश तभी करेंगे जब इसका यूज केस अच्छा होगा, इसके पास वो सारी ऑथेंटिसिटी, लीगल एस्पेक्ट्स इसके क्लियर होंगे, रोड मैप के हिसाब से चीजें की जाएंगी। रोड मैप जस्ट अभी फेज 3 में ही डिवाइड है, उसे एक्सपांड करने का ऐसा कोई न्यूज नहीं है। अगर वो होता है तो कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव इंपैक्ट इसके प्राइस में भी देखने को मिल जाएगा। सो दोस्तों, एक हल्का सा ओवरव्यू मैंने आपको HyperChain X के ऊपर दिया। वीडियो पसंद आया तो चैनल को सपोर्ट कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thanks for watching this video. Have a great day ahead. Bye.